दिल्ली एनसीआर में लगातार ठंड बढ़ती जा रही है। जनवरी का महीना चल रहा है और ऐसे में ठंड भी अपने परवान पर है। वहीं दूसरी ओर दिल्ली में कोहरे की वजह से भी लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। इसके साथ ही कोहरा बढ़ने के साथ साथ ही जो pollution का स्तर है, pollution का लेवल भी काफ़ी बढ़ चुका है। ऐसे में दिल्ली के जो लोग हैं उन्हें सांस लेने में तकलीफ जैसी कई सारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। इसके साथ ही अगर बात करें कोहरे की तो दिल्ली एनसीआर में कोहरा लगातार बना हुआ है। रविवार की बात करें तो मौसम विभाग की तरफ से ये कहा गया कि सबसे ठंडा दिन रहा जनवरी का रविवार को। लेकिन अगर आज की हम बात करें, सोमवार है, सोमवार की बात करें तो दिल्ली में एक हल्की सी धूप ज़रूर यहाँ पर देखने को मिली है और इस धूप की राहत लोगों को महसूस हुई है। ठंड बढ़ रही है। इस पूरी रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से दिल्ली में ठंड बढ़ रही है, कोहरे का असर है। इसके साथ ही पर्यावरण मंत्री की तरफ से ये ऐलान किया गया है कि अगर इसी तरीके से ठंड बढ़ती है तो ग्रैप थ्री के जो नियम है वो तो दिल्ली में लागू कर दिए गए हैं, वहीं अगर ज़्यादा लगा तो ग्रैप फोर के नियम भी दिल्ली में लागू कर दिए जाएंगे। तो इन सारी चीज़ों पर हम एक बार नज़र डालते हैं। शनिवार शाम से ही राजधानी के प्रदूषण स्तर में काफ़ी तेज़ी से इजाफा हुआ। रविवार सुबह हेल्थ इमरजेंसी के स्तर पर प्रदूषण बढ़ गया। गंभीर स्मॉग की वजह से लोगों को काफ़ी दिक्कतें झेलनी पड़ रही थी। इसी को देखते हुए रविवार सुबह commission for air quality management यानी सी ए क्यू एम ने सब कमेटी की इमरजेंसी मीटिंग बुलाई। इसमें बदलते हालातों को देखते हुए ग्रैप थ्री को अगले आदेशों तक लागू करने का फैसला किया गया है। ऐसे में अब फ्यूल के हिसाब से गाड़ियों पर रोक और निजी निर्माण पर बंदिशें फिर से लागू हो गई हैं। आज भी दिल्ली के कई इलाकों में AQI गंभीर स्तर पर रहा। हालांकि सोमवार को हल्की धूप खिली और इस धूप का आनंद लोगों ने लिया। ग्रैप की सब कमेटी की मीटिंग में मौसम विभाग के प्रतिनिधि ने बताया कि मौसम में बदलाव, हवा की कम हुई गति, बड़ी नमी और लोकल वजह से प्रदूषण के स्तर में ये इजाफा हुआ है। पिछले दो दिनों से ओपन बर्निंग भी काफ़ी बढ़ गई है, जिसकी वजह से रविवार सुबह 10 बजे AQI का स्तर चार सौ अट्ठावन रहा। वहीं सोमवार की बात करें तो सोमवार को दिल्ली का जो AQI दर्ज किया गया वो चार सौ निन्यानवे। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि दिल्ली में pollution एक बार फिर से अपने चरम पर है और बढ़ती ठंड के साथ लोगों को काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं। बहरहाल दिल्ली में ठंड लगातार बढ़ रही है, कोहरे का असर भी देखने को मिल रहा है। वहीं दूसरी तरफ अब pollution का जो लेवल है वो भी बढ़ता जा रहा है। एक और जहां कोहरे की वजह से, ठंड की वजह से pollution थोड़ा दब गया था, लेकिन फिर से दिल्ली में pollution का लेवल बढ़ता जा रहा है। AQI काफ़ी गंभीर श्रेणी में है दिल्ली में। लेकिन जिस तरीके से सोमवार को आज धूप खिली है और मौसम काफ़ी साफ लग रहा है, तो ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि अगर इसी तरीके से अगले तीन चार दिनों तक धूप खिलती है, मौसम साफ रहता है, तो कहीं ना कहीं कोहरा भी कम होगा और pollution का जो लेवल है उसमें भी कमी दर्ज की जाएगी। इसके साथ ही मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी किया है। मौसम विभाग ने अगले दो दिनों के लिए येलो अलर्ट दिल्ली में जारी किया है। मौसम विभाग का कहना है कि अगर इसी तरीके से कोहरा बना रहता है, ठंड बनी रहती है, तो फिर ये जो रेड येलो अलर्ट है वो रेड अलर्ट में भी तब्दील हो सकता है। लेकिन बहरहाल सबसे अच्छी खबर ये है कि सोमवार यानी आज काफ़ी दिल्ली में काफ़ी अच्छी धूप खिली है और इस धूप का आनंद लोग ले रहे हैं और यही धूप अगर अगले तीन चार दिनों तक रही तो फिर मौसम साफ होने के आसार हैं। कैमरामैन विनोद चौधरी के साथ नीतू गौरकेला, Navodaya Times, पंजाब केसरी।